किसी दिन एक शास्त्री आया और इसा की परिक्षा करने के लिए उसने यह पूछा गुरुवर अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? इसा ने उससे कहा, संहिता में क्या लिखा है? तुम उसमें क्या पढ़ते हो? उसने उत्थर दिया अपने प्रभु इश्वर को अपने सारे रिदय, अपनी सारी आत्मा, अपनी सारी शक्ति और अपनी सारी बुद्धी से प्यार करो और अपने पडोसी को अपने समान प्यार करो इसा ने उससे कहा, तुमने ठीक उत्तर दिया, यही करो और तुम जीवन प्राप्त करोगे इस पर उसने अपने प्रश्न की सार्थक्ता दिखलाने के लिए इसा से कहा, लेकिन मेरा पडोसी कौन है? इसा ने उसे उत्तर दिया, एक मनुष्य यिरुसालेम से येरिखो जा रहा था, और वह डाकों के हाथों पड़ गया, उन्होंने उसे लूट लिया, घायल किया, और अधमरा छोड़ कर चले गए संयोग से एक याजक उसी रह से जा रहा था, और उसे देखकर कत्रा कर चला गया, इसी प्रकार वहाँ एक लेवी आया, और उसे देखकर वहाँ भी कत्रा कर चला गया, इसके बाद वहाँ एक समारी यात्री आया, और उसे देखकर उसको तरस हुआया, वहाँ उसके पास गया, और उसने उसके घावों पर तेल और अंगूरी डाल कर पट्टी बांधी, तब वहाँ उसे अपनी ही सवारी पर बैठा कर एक सराय ले गया, और उसने उसकी सेवा सुशुशा की, दूसरे दिन, उसने दो दिनार निकाल कर मालिक को दिये, और उससे कहा, आप इसकी सेवा सुशुशा करें, यदि कुछ और खर्चो जाए, तो मैं लोटते समय आपको चुका दूंगा, तुम्हारी राय में उन तीनों में कौन डाखों के हाथों पड़े, उस मनुष्य का पडोसी निकला, उसने उत्तर दिया, वही जिसने उस पर दया की, ईसा बोले, जाओ, तुम भी ऐसा करो,